हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो बच्चे? आई होप कि आप सब बढ़िया होंगे, ठीक है। तो आज बच्चे हम करने जा रहे हैं अपने सेकंड चैप्टर के रिलेटेड कुछ problems, ठीक है। स्पेशली जो हमने कैपेसिटर वाला चैप्टर किया था बच्चे, उसमें जो टॉपिक किया था grouping of Capacitors, ठीक है, उसके रिलेटेड कुछ problems हैं, ठीक है। अ, इसके रिलेटेड बच्चे एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन जा चुके हैं, स्पेशली जो grouping of Capacitors हैं, ठीक है, जो हमने capacitors in series और capacitors in parallel पढ़ा था उसके रिलेटेड, ठीक है। तो आज हम कुछ एक प्रॉब्लम करने जा रहे हैं, उन प्रॉब्लम से आपको, ठीक है, आइडिया हो जाएगा कि इन क्वेश्चन को एक्चुअल में सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। तो अगर आपने grouping of capacitor वाला जो वीडियो थी बच्चे वो नहीं देखी, ठीक है, तो जल्दी से ऊपर दिए गए आई बटन में जाके बच्चे वीडियो का लिंक है, ठीक है, उधर जाके वीडियो को देखिए, उसके बाद ही आपको ये वाली जो प्रॉब्लम है वो समझ में आएगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। तो हाँ जी बच्चे, पहली प्रॉब्लम जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सी प्रॉब्लम से बच्चे हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में है क्या, हमें तीन कैपेसिटर्स गिवन हैं बच्चे, ठीक है। एक है 8 माइक्रोफैरेड और दूसरे दोनों हैं बच्चे 4 4 माइक्रोफैरेड के, ठीक है। और हमें जो बैटरी गिवन है that is of 12 volt. हमें फाइंड क्या करना है, ठीक है, फाइंड हमें करना है बच्चे, अ, कैपेसिटी, टोटल capacitance, और हमें फाइंड करना है टोटल चार्ज, ठीक है, charge on capacitor B and C, ठीक है, charge on capacitor B and C, okay. तो चलिए देखिए इस ऐसी प्रॉब्लम को बच्चे सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। देखिए इसी डायग्राम को मैं रीड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है, रीड्रॉ कर रहा हूं। देखिए क्या है हमारे पास, एक कैपेसिटर जहां पे है जो कि है हमारे पास 8 माइक्रोफैरेड, ठीक है, यह है कैपेसिटर ए, ठीक है। इसके बाद दूसरा कैपेसिटर जो गिवन है ये है बच्चे 4 माइक्रोफैरेड का, ओके। और इसके बाद जो नेक्स्ट है that is also of 4 microfarad, okay.
So these are the three capacitors given in diagram, okay, and they are connected to a battery of 12 volt. तो हमें first of all we have to find the equivalent capacitance, ठीक है। कोई भी ऐसा क्वेश्चन आए बच्चे, वैसे तो आपने टेंथ क्लास में रेजिस्टेंस वाले किए होंगे, ठीक है, यहाँ पे भी वैसे ही सेम चीजें हैं। तो first of all we have to see that which capacitors are in series and which capacitors are in parallel, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले कोशिश कीजिए कि आप पैरेलल वाले capacitors को सॉल्व करें, ठीक है। पहली चीज ये जानने का मेथड के कहाँ पे कैपेसिटर सीरीज में है, कहाँ पे पैरेलल में है, ठीक है। आपको देखना होगा कि बच्चे चार्ज कहाँ पे डिवाइड हो रहा है। देखिए ये है हमारे पास अब, ठीक है, बैटरी 12 वोल्ट, यहाँ से चार्ज चलेगा, ठीक है, पॉजिटिव टू नेगेटिव अगर हम देखें तो ये तो डायरेक्टली कनेक्टेड है विद बैटरी, इसका मतलब ये बैटरी के साथ सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, it is connected to the battery in series, okay. इसके बाद ऐसे आएगा चार्ज, तो इस पॉइंट पे आके उसने बच्चे डिवाइड हो जाना है दो पार्ट्स में, एक तो वो जाएगा सी के पास और एक जाएगा बी के पास। जब चार्ज डिवाइड हो जाए इसका मीनिंग होता है कि जो दो Capacitors के बीच चार्ज डिवाइड हो रहा है दे आर इन पैरेलल, ठीक है, तो वो पैरेलल में कनेक्टेड है। इसका मतलब जो बी और जो सी वाले हैं, ठीक है, ये दोनों क्या हैं बच्चे, दे आर इन पैरेलल, ठीक है, पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो इनके बीच जो capacitance होगी पैरेलल में, ठीक है, क्या लिखेंगे, B and C are in parallel. आप स्टेप बाय चलिए, ठीक है, स्टेप बाय चलिए। तो इनकी capacitance को हम मान लेते हैं सी वन, ठीक है, क्या आ गया पैरेलल में, क्या, क्या था capacitance in parallel, क्या होता है बच्चे, C P is equal to C one plus C two plus C three ऐसे अप टू सो ऑन, ठीक है, लीनियर चार्ज हो, लीनियर, अ, एडिशन होती है, ठीक है। तो दोनों क्या है, 4 और 4, ठीक है, 4 प्लस 4 कितना बन गया, ये, ये बन चुका है 8 माइक्रोफैरेड, ठीक है। अब इसी डायग्राम को अगर हम रीड्रॉ करें, देखिए इस चीज को ध्यान से देखिए बच्चे, रीड्रॉ जब करेंगे डायग्राम को, ठीक है, ए ऐसे, ठीक है, जो इन दोनों की, ठीक है, कंबाइंड capacitance है बच्चे, वो अब कंबाइन हो चुकी है, ठीक है, और यहाँ पे उसको हम ड्रॉ कर सकते हैं ऐसे, ठीक है, इधर बैटरी जो थी हमारे पास 12 वोल्ट की, ठीक है। अब देखिए जो ये ए पे हमारे पास कैपेसिटर है 8 माइक्रोफैरेड वाला, और ये इन दोनों की जो टोटल बनी थी 8 माइक्रोफैरेड, जिसको हमने सी वन नाम दे दिया, ठीक है, सी वन लिखा था। चलिए अब देखिए ये दोनों जो कैपेसिटर हैं they are in series right now, ठीक है। तो सीरीज में अब क्या लिखेंगे, A and C one are in series, are in series, ठीक है। तो सीरीज में कैपेसिटेंसेज कैसे डिवाइड होती हैं, ऐड होती हैं ऐसे, ठीक है, उनके रेसिप्रोकल का सम हम करते हैं। तो ए पे कैपेसिटर कितना है, 8 माइक्रोफैरेड। सिमिलरली सी वन क्या है, ये भी 8 माइक्रोफैरेड है, ठीक है। तो दोनों को जब आप, ठीक है, सॉल्व करोगे तो we will get it to be one by four, ठीक है, वन बाय सी एस के आ गया वन बाय फोर। इसका मतलब जो सी एस की वैल्यू है that is 4 microfarad, 4 microfarad, ठीक है। तो ये आ गई हमारे पास बच्चे equivalent capacitance of the network, ठीक है, नेटवर्क की इक्विवेलेंट capacitance ये हमारे पास आ चुकी है। ओके, चलिए इसके बाद, इसके बाद देखिए हमें फाइंड करना था बच्चे, देखिए डायग्राम दोबारा से, हमें फाइंड करना था charge, charge on each capacitor, ठीक है, सभी कैपेसिटर के पास चार्ज कितना होगा। <clears throat> अब आपने पढ़ा ही है जैसे सीरीज में जो चार्ज होगा, ठीक है, वो कितना होता है, वो सेम होता है हर एक कंपोनेंट के पास, ठीक है। तो हम टोटल चार्ज निकाल लेते हैं फिर, पहले टोटल चार्ज क्या होगा, टोटल चार्ज, ठीक है, चार्ज किसके इक्वल होता है, सी इंटू वी। अब इक्विवेलेंट capacitance कितनी आई है हमारे पास, 4 माइक्रोफैरेड, ठीक है, 4 माइक्रोफैरेड। और पोटेंशियल कितना है बच्चे, पोटेंशियल है हमारे पास 12 वोल्ट, ये आ गया 48 माइक्रोकूलम, ठीक है। क्यों? क्योंकि जो capacitance है वो हमें माइक्रोफैरेड में गिवन है। इसका मतलब जो चार्ज होगा on A, charge on A वो कितना होगा, वो सेम होगा 48 माइक्रोकूलम। क्यों? क्योंकि ये बैटरी के साथ बच्चे सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, ये कहाँ पे कनेक्टेड है, सीरीज में। ओके, पैरेलल में चार्ज डिवाइड हो जाता है, हमें पता है, ठीक है। पैरेलल में क्या होगा, चार्ज डिवाइड हो जाएगा। देखिए इस पॉइंट पे आके डिवाइड होगा तो ये क्या होगा, दोनों साइड डिवाइड होगा, कुछ बी पे जाएगा कुछ सी पे जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोनों ही बी और सी कैपेसिटर जो हैं वो इक्वल हैं, वो भी फाइव फोर माइक्रोफैरेड, ये भी फोर माइक्रोफैरेड। इसका मतलब है जो चार्ज है बच्चे वो इक्वली डिवाइड होगा बी और सी के बीच, ठीक है। तो जितना चार्ज बी पे आएगा उतना ही चार्ज सी पे जाएगा, ठीक है, चार्ज ऑन सी। तो कितना होगा, दोनों के बीच इक्वली डिवाइड होना है, तो ये बन जाएगा forty eight by two is equal to twenty four microfarad, ठीक है, ट्वेंटी फोर माइक्रोफैरेड। ये हमें बच्चे फाइंड करना था चार्ज। जो जो चीज़ें फाइंड करनी है उनको हमेशा आप बॉक्स में किया कीजिए। हमें बी और सी के ऊपर फाइंड करना था, हमें ए के ऊपर फाइंड करना था, और हमें करनी थी इक्विवेलेंट capacitance फाइंड, ठीक है। चलिए इसके बाद आइए बच्चे, हाँ जी बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सेकंड क्वेश्चन, ठीक है। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हो, ठीक है, हमें एक डायग्राम गिवन है बच्चे, ठीक है, और हमें करना क्या है, हमें करना है find the capacitance of combination shown in figure between points A and B, ठीक है। पॉइंट्स ए और बी के बीच हमें capacitance फाइंड करनी है, ठीक है। तो इसी डायग्राम को लेट मी रीड्रॉ इट, ठीक है, पहले मैं रीड्रॉ कर लेता हूं बच्चे, ठीक है, ताकि आपको अच्छे से समझ आए। पॉइंट्स ए और बी हमें गिवन है बच्चे, ठीक है, एक कैपेसिटर जहां पे है, ठीक है, और ऐसे एक कैपेसिटर यहाँ पे है वन माइक्रोफैरेड वाला, ओके, ये था टू माइक्रोफैरेड वाला, ऐसे, ठीक है। इसके बाद next capacitor is again two microfarad, okay. जो ऐसे कैपेसिटर होते हैं बच्चे, ठीक है, इनमें याद रखिए जो स्ट्रेट लाइन है वो रिप्रेजेंट करती है पॉजिटिव को, और दूसरी जो है दैट रिप्रेजेंट्स नेगेटिव, ठीक है। यहाँ पे फिर से वन माइक्रोफैरेड, ओके। इसके बाद यहाँ पे टू माइक्रोफैरेड अगेन, ओके, एक कैपेसिटर फिर से आ गया यहाँ पे, ये भी वन माइक्रोफैरेड है, ठीक है। और इसके बाद है हमारे पास, सॉरी यहाँ पे भी एक कैपेसिटर था, रुक जाइए, ऐसे, ठीक है, ऐसे एक कैपेसिटर यहाँ पे है, ऐसे, ठीक है। ये है टू माइक्रोफैरेड और ये भी है टू माइक्रोफैरेड, ठीक है। तो हमें फाइंड करना है बच्चे equivalent capacitance between points A, ठीक है, between points A and point B. कभी भी आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है बच्चे, ठीक है, तो याद रखिए हमेशा, ठीक है, हमें इन पॉइंट्स के ऑपोजिट साइड से हमेशा शुरू करना है प्रॉब्लम को सॉल्व करना, ठीक है, मतलब इस साइड से शुरू करेंगे हम, ठीक है। तो देखिए <clears throat> जो चीजें हमें बच्चे दिख रही हैं, ठीक है, आप देखिए ये है पॉइंट ए, ठीक है, ये इससे कनेक्टेड है यहाँ पे, फिर यहाँ पे एक पॉइंट आ गया तो यहाँ पे चार्ज डिवाइड होएगा ऐसे, ठीक है, दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। सिमिलरली यहाँ पे भी दो पार्ट्स में डिवाइड होगा, यहाँ पे भी दो पार्ट्स में डिवाइड होगा। जहाँ पे चार्ज डिवाइड हो रहा है, ठीक है, वो जो बन जाते हैं वो पैरेलल में होंगे, मतलब ये टू माइक्रोफैरेड वाला और ये वन माइक्रोफैरेड, ये क्या हो गया, दोनों एक दूसरे के पैरेलल हो जाएँगे, ठीक है। अब देखिए हमने इस साइड से शुरू करना है, जो ये टू माइक्रोफैरेड और ये वाला टू माइक्रोफैरेड है, ये दोनों क्या है, जो चार्ज टू माइक्रोफैरेड के पास आएगा वही चार्ज इस टू माइक्रोफैरेड के पास आएगा, मतलब दोनों के पास सेम चार्ज आएगा, क्योंकि पॉइंट तो है ही नहीं कोई जहाँ पे डिवाइड हो जाके। इसका मतलब ये क्या है बच्चे, सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है। तो इन दोनों को सीरीज में, ठीक है, हम इनको नेम दे देते हैं, इसको सी वन, इसको नेम दीजिए, दे दीजिए सी टू, ठीक है, इसका नाम क्या है, सी टू है, सी टू, ओके। तो क्या लिखेंगे, C one and C two are in series, series में है, ठीक है। तो इनकी इक्विवेलेंट capacitance क्या आएगी, सीरीज में रेसिप्रोकल का सम होता है, इसको हम नेम दे देते हैं बच्चे, इनकी इक्विवेलेंट capacitance को सी वन टू लिख दिया, ठीक है। क्या आ जाएगा, one by two plus one by two, कितना आ गया, सी वन टू क्या आ जाएगा, वन माइक्रोफैरेड, वन माइक्रोफैरेड, ठीक है। तो अब अगर इस डायग्राम को मैं बच्चे रीड्रॉ करूं, ठीक है, मैं सिर्फ इसी को करूंगा, इन दोनों का मिला के, इन दोनों का, ठीक है, टू माइक्रोफैरेड और ये टू माइक्रोफैरेड, इन दोनों का अगर मैं, ठीक है, कंबाइंड लिखूं तो ये दोनों का क्या बन गया, टोटल वन माइक्रोफैरेड, ठीक है। ऐसे बना देते हैं, इन दोनों का कंबाइंड क्या बन गया, वन माइक्रोफैरेड। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी वन माइक्रोफैरेड है, ठीक है। अब ये दोनों क्या हैं, ये दोनों क्या हैं, क्योंकि यहाँ से चार्ज डिवाइड होगा, आधा इधर आधा इधर, तो ये वाला वन माइक्रोफैरेड और ये वाला वन माइक्रोफैरेड वो क्या होंगे बच्चे, वो होंगे दोनों पैरेलल में, ठीक है। समझे ना, इन दोनों की कंबाइंड जो वन माइक्रोफैरेड आई है और ये वाला जो वन माइक्रोफैरेड है, ये दोनों क्या हो गए, पैरेलल में हो गए, ठीक है। इस वाले को जो हमारे पास ये वाला है, इसको हम नेम दे देते हैं सी थ्री, ठीक है, सी थ्री। और ये क्या है, ये तो हमने पहले से ही नेम दे रखा है, इसको क्या आ गया, आया था सी वन टू, ठीक है। अब लिखिए C one two and C three, ये क्या है, ये आर इन पैरेलल, ठीक है, पैरेलल में है। तो इनकी जो कंबाइंड होगी उसको हम सी वन टू थ्री लिख देते हैं, सी वन टू थ्री, ठीक है। क्या होगा ये, C one two plus C three, ठीक है, दोनों का लीनियर सम, तो दोनों की वैल्यूज पुट कीजिए, वन प्लस वन क्या आ गया, टू माइक्रोफैरेड, ये बन गया टू माइक्रोफैरेड, ठीक है। अब देखिए डायग्राम में इतना पार्ट हमारा बच्चे सॉल्व हो गया, ये इतना पार्ट जो है वो सॉल्व हो गया, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पे आना है हमें, ठीक है। अब जो इन तीनों का कंबाइन बना, कंबाइन क्या आया, टू माइक्रोफैरेड, ठीक है। अब ये वाला जो टू माइक्रोफैरेड है, ठीक है, दोबारा से मैं डायग्राम रीड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है, ऐसे ऐसे, ठीक है। और यहां पे कौन सा है, ऐसे, ठीक है, ये वाला टू माइक्रोफैरेड, ठीक है, और ये वाला टू माइक्रोफैरेड यहां पे, इसको मैंने यहां पे बना दिया, ठीक है। इसके बाद बाद में आते हैं, चलिए यहां पे कौन सा है, यहां पे है हमारे पास वन माइक्रोफैरेड, ये वाला, ठीक है, ये वाला, ये वन माइक्रोफैरेड। तो आप देखिए पहले तो ये जो दोनों हैं बच्चे, ठीक है, एक मिनट, ये वाले जो दोनों टू माइक्रोफैरेड और टू माइक्रोफैरेड है, यहाँ पे देखिए कहीं पे भी बच्चे चार्ज जो है वो डिवाइड नहीं होगा, जो चार्ज इसके पास आया वही इसके पास जाएगा, मतलब ये दोनों क्या हैं, ये हैं सीरीज में, ठीक है।
इस वाले टू माइक्रोफैरेड को मैं नाम दे रहा हूं सी फोर, और ये वाला जो है ये क्या है, इसका नाम क्या था, C one two three, C one two three, ठीक है। तो क्या आया हमारे पास, C one two three and C four, they are in series, they are in series, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, one by C one two three four, इन दोनों की कंबाइंड को मैंने one by C one two three four लिख दिया, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, वन बाय टू, ये टू है और ये भी टू है, क्या आ गया वन माइक्रोफैरेड। फिर से सी वन टू थ्री की फोर की वैल्यू वन माइक्रोफैरेड, ठीक है। अब देखिए इन दोनों का मिला के, इन दोनों का मिला के वन माइक्रोफैरेड, अगर डायग्राम को दोबारा से रिप्रेजेंट करें ऐसे बन गया ये वन माइक्रोफैरेड, ठीक है, ऐसे ये भी वन माइक्रोफैरेड। तो यहाँ पे अब देखिए ये दोनों के लिए जो चार्ज है बच्चे वो डिवाइड हो रहा है, दोनों क्या है पैरेलल में है, ठीक है, दोनों पैरेलल में करेंगे। ये क्या था हमारे पास, ये था हमारे पास C one two three four और ये इसको सी फाइव लिख लीजिए, ठीक है। तो ये दोनों क्या है पैरेलल में है, क्या आ जाएगा टू, ठीक है, दोनों का मिला के टू आ गया। तो ऐसे ही जैसे जैसे आप करते जाओगे बच्चे सेम प्रोसीड कीजिए, ठीक है, एग्जैक्टली सेम प्रोसीड कीजिए, आपके पास एंड में, ठीक है, जो capacitance आ जाएगी, capacitance आपके पास टोटल आ जाएगी बच्चे वन माइक्रोफैरेड, ठीक है। बिल्कुल सिमिलरली ऐसे ही इसको आप करते जाइए बस, ठीक है। जो यहाँ पे कंबाइंड बन जाएगी, जैसे हमने इन दोनों की कंबाइंड कर ली, ठीक है, यहाँ तक, तो वो सीरीज में बन गए, और ये वाला जो होगा इधर वालों के साथ वो पैरेलल में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ तक हमारे पास क्या आ गया था, ये आ गया था टू माइक्रोफैरेड, ठीक है, यहाँ तक क्या आ जाएगा टू माइक्रोफैरेड, वो वाला टू माइक्रोफैरेड और ये वाला टू माइक्रोफैरेड क्या होंगे, ये क्या होंगे दोनों सीरीज में, और इन दोनों की जो कंबाइंड होगी वो इसके साथ पैरेलल में हो जाएगी बच्चे, ठीक है, वन माइक्रोफैरेड के साथ वन प्लस वन क्या आ जाएगा टू, वो वाला टू दोनों का टू, ठीक है, इस टू के साथ, कौन से टू के साथ, इस वाले टू के साथ वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएंगे सीरीज में, ठीक है। सीरीज में करोगे तो one by two plus one by two आपके पास वन माइक्रोफैरेड आ जाएगा, ठीक है, ये वाला इक्वल टू, ठीक है। तो ऐसे इन problems को बच्चे हमने सॉल्व करना होता है, ठीक है।
देख लीजिएगा करके, अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो you can ask me any time, ठीक है, इन कमेंट सेक्शन और you can WhatsApp me. Okay बच्चे, और एक चीज यहाँ पे आपको माइक्रो को या मिली को या नैनो को कुछ भी आपको आए उसको बच्चे कभी भी स्टार्टिंग में आपको फैरेड में कन्वर्ट नहीं करना है। जो चीज है जिस यूनिट में है उसी यूनिट को लेकर चलिए। एंड पे अगर आप करना चाहते हो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस को आप जाके फैरेड में लिख सकते हो, ठीक है, लेकिन उससे पहले कभी मत कीजिए क्योंकि फिर जो, अ, आपके क्वेश्चन हैं they will become more complicated, ठीक है। तो ये तो, ये तो दो प्रॉब्लम थी बच्चे, ठीक है। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन पे आइए, क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है। अब ये वाली जो है ये थोड़ी सी, ठीक है, ये जो है ये थोड़ी सी हमारे पास, एक मिनट, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम है, ठीक है। देखिए इमेज आप देख पा रहे हो, क्या है हमें क्या गिवन है, the values of capacitance are as follows, C one, C two, C three और सी फोर, ठीक है। ये चार कैपेसिटर हमें गिवन है बच्चे फोर माइक्रोफैरेड के, और जो एक सी फाइव है वो हमें गिवन है फाइव माइक्रोफैरेड, ठीक है। हमें फाइंड क्या करना है, calculate the equivalent capacitance between points P and Q, ठीक है। Equivalent capacitance between points P and Q, ठीक है। If the battery of ten volt is connected between these points, what will be the charge on each capacitor, ठीक है। हर एक कैपेसिटर के ऊपर चार्ज जो होगा वो कितना होगा। देखिए डायग्राम मैं एक बारी रीड्रॉ कर दूं, ठीक है। क्या है हमारे पास डायग्राम बच्चे, देखिए यहाँ पे एक कैपेसिटर है सी वन, ठीक है, यहाँ पे है हमारे पास पॉइंट पी, पॉइंट पी, ठीक है। एक कैपेसिटर यहाँ पे है जिसका नाम सी थ्री है, यहाँ पे है हमारे पास पॉइंट एस, ठीक है, ये है कैपेसिटर सी फाइव, एस से एक और कैपेसिटर कनेक्टेड है दैट इज सी फोर, यहाँ पे कैपेसिटर हैगा सी टू, ठीक है, और यहाँ पे है पॉइंट क्यू, पॉइंट क्यू, जिनके बीच हमें बच्चे फाइंड करनी है capacitance between points P and Q हमें, ठीक है, कहा गया है कि फाइंड कीजिए, ठीक है।
C one, C two, C three और सी फोर, ठीक है, ये हैं चारों हमें गिवन है फोर माइक्रोफैरेड के, ठीक है, फोर माइक्रोफैरेड। ऐसे ही सी फाइव जो है it is given to be five microfarad, okay, and we have to find the equivalent capacitance, ठीक है, टोटल capacitance कितनी है ये हमें फाइंड करनी है, ठीक है बच्चे। चलिए ऐसे क्वेश्चन, ठीक है, पहली चीज कभी भी आपको बच्चे फाइव capacitors गिवन हो, फाइव रजिस्टर्स गिवन हो, ठीक है, तो आपको एक चीज ध्यान में रखनी है कि कहीं यहाँ पे आपके पास व्हीट स्टोन ब्रिज तो नहीं बन रहा, व्हीट स्टोन ब्रिज, ठीक है, हो सकता है आपने अभी तक इसको ना पढ़ा हो, ठीक है, लेकिन मैं आपको बता देता हूं बच्चे क्योंकि इसकी ज़रूरत आपको पड़ेगी ही पड़ेगी हमेशा ऐसे क्वेश्चन में, ठीक है, जो grouping of Capacitors के हैं, ग्रुपिंग ऑफ रजिस्टर्स के हैं, ग्रुपिंग ऑफ सेल्स है, ठीक है, या फिर ग्रुपिंग ऑफ इंडक्टर्स आपको आएगी कहीं पे भी ए, ठीक है, इस व्हीट स्टोन ब्रिज का, ठीक है, बहुत बारी यूज होता है। व्हीट स्टोन ब्रिज क्या है, एक ब्रिज की तरह ऐसे एक कंस्ट्रक्शन है, ठीक है, ऐसे ऐसे, ठीक है, और एक यहाँ पे लगा होता है गैल्वेनोमीटर। चार resistances P Q R S X, ठीक है, ये चार रेजिस्टेंसेज होती हैं। पी और क्यू जो हैं वो नोन होंगी, हमें पता होंगी। आर जो है, ठीक है, ये होती है बच्चे वेरिएबल रेजिस्टेंस, और जो एक्स है ये होती है अननोन, जिसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी होती है, ठीक है। और ये काम करता है, काम ये करता है बच्चे बैलेंस्ड कंडीशन में हमेशा, किसमें, बैलेंस्ड कंडीशन में। अब इसकी बैलेंस्ड कंडीशन क्या होती है, सुनिए, बैलेंस कंडीशन क्या होती है बच्चे, ये होती है जब P over Q is equal to R over X हो जाए, मतलब P और Q की रेशो R और X की रेशो के अगर इक्वल हो जाए, अगर ऐसा होता है तो क्या होता है, जो गैल्वेनोमीटर है ये वाला, ठीक है, बीच में लगा हुआ, गल current through galvanometer becomes zero, ठीक है, current through galvanometer becomes zero, मतलब जो ये सेंटर वाला पार्ट होगा, सेंटर वाली आर्म है, ये इनएफेक्टिव हो जाती है। क्या हो जाती है, इनएफेक्टिव, मतलब ये किसी काम की नहीं रहती हमारे लिए, ठीक है। तो यही चीज आपको हमेशा चेक करनी है कि अगर ये चीज़ बन रही है, मतलब P over Q R over X, अगर ये दोनों, इन दोनों की रेशो इक्वल है, ठीक है, तो ये जो सेंटर वाला होता है ये हमारे किसी काम का नहीं रहता, ठीक है। तो पहली चीज़ ऐसे ही करनी है। तो देखिए पहले इस डायग्राम को हम रीअरेंज करेंगे थोड़ा, ठीक है, थोड़ा रीअरेंज करेंगे। जैसे क्वेश्चन में आपको दिख रहा है, हमें रेजिस्टेंस फाइंड, सॉरी capacitance बच्चे फाइंड करनी है हमें between points P and Q, ठीक है, between points P and Q। तो पहले आप पॉइंट्स P एंड Q लीजिए, पॉइंट P और इस साइड ले लीजिए पॉइंट Q, ठीक है। अब देखिए दो पॉइंट्स और हैं, देखिए हमारे पास एक है यहाँ पे आर पॉइंट है बच्चे, ठीक है, कौन सा है आर, दो पॉइंट और हैं आर और एस, ठीक है, तो आर और एस भी ले लीजिए। यहाँ पे मान लीजिए आर है और यहाँ पे मान लीजिए है एस, ठीक है। मतलब आपको हमेशा इस व्हीटस्टोन ब्रिज की तरह बनाकर देखना है जब भी पांच capacitors, मतलब पांच, पांच कंपोनेंट हो हमेशा, ठीक है। अब देखिए आप, आप आपको देखना है कि P और R में कोई कौन सा जो कैपेसिटर है वो कनेक्टेड है, किसमें, P और R। देखिए ये है पॉइंट P, एक मिनट, ये है पॉइंट P, ये है पॉइंट R, ठीक है। P और R के बीच देखिए कौन सा कैपेसिटर आ रहा है, C1, तो इनके बीच लगा दीजिए कैपेसिटर, कौन सा कैपेसिटर है, C1, ऐसे, ठीक है। इसके बाद R और Q के बीच देखिए बच्चे, R और Q के बीच R पॉइंट ये पड़ा है, Q पॉइंट ये पड़ा है, R और Q के बीच कौन सा आ रहा है, C2, ठीक है, C2 लगाइए, ठीक है, C2। इसके बाद देखिए P और S पॉइंट है बच्चे, P और S के बीच हमें देखना है कि कौन सा है, P पॉइंट ये पड़ा है, S ये पड़ा है, तो इन दोनों के बीच कौन सा है, C3, C3, ठीक है। रह गया S और Q के बीच, S और Q के बीच S पॉइंट ये पड़ा है हमारे पास, Q पॉइंट ये पड़ा है, दोनों के बीच देखिए कौन सा है हमारे पास, इन दोनों के बीच C4, सी फोर कैपेसिटर ऐसे, ठीक है। और आर और एस के बीच रह गया, अरे आर और एस, आर ये है, एस ये है, दोनों के बीच कौन सा कैपेसिटर है, सी फाइव। लगाइए, लगाना पड़ेगा इसको भी, सी फाइव। अब देखिए कि क्या व्हीटस्टोन ब्रिज की बैलेंसिंग कंडीशन को जो सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं। ये इसको P मान लीजिए, इसको Q मान लीजिए। देखिए P और Q, P और Q क्या है, ये कितना है 4 माइक्रोफैरेड, ये भी कितना है 4 माइक्रोफैरेड, दोनों की रेशियो क्या हो गई 1, ठीक है, C one over C two क्या आया 1। ऐसे ही इनके देखिए सी थ्री और सी फोर की, सी थ्री की वैल्यू क्या है, सी थ्री और सी फोर की वैल्यू भी तो 4 माइक्रोफैरेड है, मतलब दोनों की रेशियो क्या आएगी 1। मतलब ये चीज हमारे पास फुलफिल हो रही है, दोनों की ही जो हमारे पास रेशियो है वो इक्वल आ रही है। इसका मतलब क्या लिखेंगे हम यहाँ पे बच्चे, यहाँ पे लिखना पड़ेगा हमें hence the bridge is balanced, ठीक है, ब्रिज क्या है, बैलेंस्ड है। तो जो सी फाइव है, हेंस सी फाइव, ठीक है, बिकम्स इनएफेक्टिव, बिकम्स इनएफेक्टिव, ठीक है। तो जो सी फाइव है वो इनएफेक्टिव बन गया, अपने कोई काम का नहीं रहा, अच्छा हुआ हमारा काम आसान हो गया, ठीक है। तो अब देखिए बच्चे कौन सी चीज क्या है, ठीक है, P और Q के बीच हमें फाइंड करनी है capacitance, ठीक है। देखिए यहां से अगर इधर से मान ले हम के बैटरी लगी हुई है तो चार्ज डिवाइड होगा, इधर को जाएगा आधा और आधा इधर को जाएगा। इसका मतलब इधर वाले और इधर वाले ये तो क्या है पैरेलल में हो गए, ठीक है। लेकिन सी वन के पास जो चार्ज आया वो सारे का सारा सी टू के पास भी जाएगा, सी टू के पास। क्यों? क्योंकि इधर तो बच्चे ये तो है ही इनफेक्टिव, इसके पास तो जाएगा नहीं, मतलब यहां पे इधर को कोई भी चार्ज नहीं आएगा, ये डिवाइड नहीं होगा। तो जो चार्ज सी वन के जा, पास जा रहा है वही सी टू के पास भी जाएगा यहां तक, ठीक है। इसका मतलब सी वन और सी टू क्या हो गए सीरीज में, ठीक है, C one and C two are in series. तो सी वन टू क्या आ जाएगा, नेम दे दो इनकी इन, इक्विवेलेंट capacitance को सी वन टू, ठीक है।
वैल्यूज पुट कर दीजिए, one by four plus one by four, ठीक है, क्या आ गया टू बाई फोर मतलब वन बाई टू, ठीक है, one by C one two की वैल्यू। तो वन सी वन टू क्या आ गया टू माइक्रोफैरेड, ठीक है, सी वन टू क्या आ गया बच्चे टू माइक्रोफैरेड। सिमिलरली क्या होगा देखिए, जो इधर को चार्ज आया था सी थ्री के पास वो भी सारे का सारा जाएगा सी फोर के पास, ठीक है, फिर यहाँ पे आके जे इकट्ठे हो जाएँगे। तो जो इधर को चार्ज आया ऐसे, ठीक है, वो सी फोर के पास भी जा रहा है, क्योंकि इधर को तो जाएगा नहीं क्योंकि ये इनइफेक्टिव है, ठीक है। तो इसका मतलब सी थ्री और सी फोर भी क्या है, सीरीज में है, ठीक है। तो ये भी क्या बन जाएँगे, ये भी तो दोनों one by four one by four आ जाएगा, दोनों फोर फोर के हैं, तो इनकी भी जो क्या आ जाएगी हमारे पास टू माइक्रोफैरेड। अब देखिए जो इन दोनों की आई बच्चे सी वन और सी टू की, ठीक है, जो सी वन टू बना, यहाँ पे पॉइंट पी, यहाँ पे पॉइंट क्यू था, ठीक है, यहाँ पे बन गया हमारे पास सी वन टू ऐसे दोनों की, और नीचे सी थ्री और सी फोर की, ठीक है, ये यहाँ पे आ गई। तो दोनों क्या हो गए पैरेलल में, इधर यहाँ से करंट डिवाइड हो रहा है, करंट नहीं चार्ज, तो सी वन टू और सी थ्री फोर जो है वो क्या है आर इन पैरेलल, ठीक है, तो पैरेलल में है दोनों लीनियरली डिवाइड हो जाएँगे। टोटल capacitance क्या आई C one two plus C three four, values put कर दीजिए, टू प्लस टू क्या बन गई टोटल फोर माइक्रोफैरेड, ठीक है, टोटल capacitance इज फोर माइक्रोफैरेड, ठीक है बच्चे, ओके। इसके बाद charge on each capacitor, capacitor के बीच चार्ज कितना होगा, ठीक है, हमें ये भी तो फाइंड करना था। देखिए क्वेश्चन में कहाँ गया, हाँ देखिए क्वेश्चन में देखिए हमें फाइंड करना है कि अगर हम, अ, बैटरी टेन वोल्ट की बैटरी कनेक्ट कर दे तो हर एक कैपेसिटर के ऊपर चार्ज कितना होगा। देखिए बैटरी क्या है ट्वेल्व वोल्ट, मतलब टोटल चार्ज क्या आएगा फिर, टोटल चार्ज कितना होगा, नहीं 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 टेन है बच्चे, टेन, टेन वोल्ट, ठीक है, टेन वोल्ट है। तो टोटल चार्ज क्या आएगा कि सी इंटू वी, ठीक है, सी इंटू वी।
तो सी की वैल्यू क्या है, 4, पोटेंशियल की वैल्यू है 10, ठीक है, तो क्या आ गया 40 माइक्रोकूलम, ठीक है, ये टोटल चार्ज आ गया। अब देखिए ये जो टोटल चार्ज है बच्चे, टोटल चार्ज पी से चला था, यहाँ पे आके ये डिवाइड होगा, आधा उधर के जाएगा आधा इधर जाएगा, ठीक है, क्योंकि सारे इक्वल हैं, ये भी 4, ये भी 4, ये भी 4, ये भी 4, तो मतलब आधा आधा डिवाइड हो जाएगा। 40 है टोटल तो 20 इधर को चला गया और 20 ही इधर को आएगा। अब क्योंकि सी वन और सी टू दोनों क्या हैं, सीरीज में है, तो दोनों के पास चार्ज क्या होगा, 20 माइक्रोकूलम, ठीक है। Charge on C one and C two क्या आ जाएगा, इसका हाफ, इसका हाफ 20 माइक्रोकूलम। ऐसे ही charge on C three and C four, ये भी क्या आ जाएगा, 20 माइक्रोकूलम, ठीक है, ये आ गया हमारे पास। ओके बच्चे, कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, बेझिझक कभी भी पूछिए, नो प्रॉब्लम, ठीक है। इसके बाद एक और क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन हम कर रहे हैं बच्चे, फोर्थ क्वेश्चन, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ठीक है। देखिए आपकी स्क्रीन पे आ रहा है question, find equivalent capacity between A and B. Points A and B के बीच टोटल capacitance हमें फाइंड करनी है, ठीक है। तो मैं डायग्राम बना दूं पहले, ठीक है, डायग्राम को मैं रीड्रॉ कर रहा हूं बच्चे। ये है पॉइंट ए, ठीक है, यहाँ पे एक कैपेसिटर है 2 माइक्रोफैरेड का, ठीक है, यहाँ पे ऐसे एक और कैपेसिटर, ये है 1 माइक्रोफैरेड, 1 माइक्रोफैरेड, यहाँ पे 1 माइक्रोफैरेड, ठीक है। इसके बाद नीचे आ जाइए, यहाँ पे है हमारे पास पॉइंट बी, ठीक है, यहाँ से एक कैपेसिटर आ रहा है 8 माइक्रोफैरेड, ठीक है, ऐसे गया। यहाँ पे है कैपेसिटर 4 माइक्रोफैरेड, ठीक है, ऐसे ये कनेक्ट हो गया पॉइंट बी से जाके, और एक यहाँ पे है कैपेसिटर 4 माइक्रोफैरेड, ठीक है बच्चे। तो हमें फाइंड करनी है capacitance between points A and point B, ठीक है।
तो क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले कुछ कुछ चीज़ें बिल्कुल क्लियर हैं, क्लियर कट आपको दिख रहा है। पहले तो एक पॉइंट से शुरू कर लीजिए, जैसे ए से शुरू किया, यहाँ पे हमें पता चल जाएगा कि करंट डिवाइड होगा, मतलब जो ये इधर वाला और इधर वाला पार्ट है ये क्या है, दोनों क्या हैं, पैरेलल हैं, ठीक है। तो ऐसे कर लीजिए, इसको हाफ कर लीजिए, इसको अलग से सॉल्व कीजिए और इसको अलग से सॉल्व कीजिए, वो क्या हो जाएंगे एक दूसरे से पैरेलल, ठीक है, एंड पे पैरेलल आ जाएंगे। तो चलिए देखिए यहां से हमें दिख क्या रहा है, फोर माइक्रो, सॉरी ये वन माइक्रोफैरेड और वन माइक्रोफैरेड, ये क्या है दोनों पैरेलल में, तो क्या बन गया वन प्लस वन क्या बन गया बच्चे, टू माइक्रोफैरेड। इसको नेम दे दिया हमने, ठीक है। पहले नेमिंग जरूर कर लीजिए बच्चे, इसको सी वन, इसको सी टू, ठीक है। तो कंबाइंड आ गई हमारे पास सी वन टू, क्या आ गया टू माइक्रोफैरेड, ठीक है, टू माइक्रोफैरेड बन गया ये। अब देखिए अगर इसी डायग्राम को मैं दोबारा से रीड्रॉ करूं, ठीक है, टू माइक्रोफैरेड यहां से और इन दोनों का मिला के, इन दोनों का मिला के क्या बना टू माइक्रोफैरेड, ठीक है, बाद में बाकी वही पॉइंट बी। तो ये दोनों क्या होंगे, दोनों के पास सेम चार्ज जाएगा, टू माइक्रोफैरेड और टू माइक्रोफैरेड, क्या होंगे ये दोनों सीरीज में, ठीक है। अब क्या हो गए ये दोनों सीरीज में हो गए बच्चे, ठीक है। तो इसको हमने नेम दिया था, ये कहाँ से आया सी वन टू, ठीक है, ये क्या है सी वन टू, और इसको नेम दे दीजिए आप सी थ्री, ठीक है, नेमिंग कोई भी दे सकते हो। तो C one two and C three are in series, series में है दोनों, ठीक है। तो सीरीज में रेसिप्रोकल का सम होता है, क्या लिखेंगे इसको सी वन टू थ्री लिख दीजिए, C one by one two C three, ठीक है, वैल्यूज पुट कर दीजिए, one by two plus one by two क्या बन गया ये वन, वन माइक्रोफैरेड, ठीक है। तो C one two three is equal to one microfarad, यहाँ पे आ गया ये। इस सारे का मिला के बच्चे, इस सारे को मिला के क्या आया हमारे पास वन माइक्रोफैरेड, वन माइक्रोफैरेड। सिमिलरली अब इसको कीजिए, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों क्या हैं पैरेलल में, पैरेलल में डायरेक्ट सम करोगे फोर प्लस फोर कितना बन जाएगा एट माइक्रोफैरेड, क्या बन गया एट माइक्रोफैरेड। अब ये जो वाला जो एट है और ये वाला जो एट है ये क्या होंगे दोनों सीरीज में, क्योंकि दोनों के पास सेम चार्ज जाएगा, तो क्या बन जाएगा सीरीज में one by eight plus one by eight, ठीक है, one by one by C dash लिख देता हूं मैं यहाँ पे, ठीक है, सी डैश। तो क्या आ गया बच्चे ये टू बाई एट कितना आ गया one by four, one by C dash, ठीक है।
तो सी डैश क्या आया, 4 माइक्रोफैरेड, ठीक है। अब देखिए क्या बन गया बच्चे, इधर वाला 1 आ गया था टोटल मिला करके, इस सारे को मिला करके क्या आया हमारे पास, 4 माइक्रोफैरेड, ठीक है। तो टोटल capacitance या इक्विवेलेंट capacitance क्या बनी हमारे पास, ये आ गई बच्चे, क्योंकि दोनों सीरीज में होंगे अब, सॉरी पैरेलल में होंगे। यहाँ पे है पॉइंट ए, सॉरी ऐसे देखिए डायग्राम को अगर रीड्रॉ करें, यहाँ पे 1 माइक्रोफैरेड बन गया, यहाँ पे है पॉइंट बी, ठीक है, और इधर क्या बन रहा है, 8 माइक्रोफैरेड, सॉरी 4 माइक्रोफैरेड, ये वाला, ठीक है। तो दोनों क्या हो गए, पैरेलल में हो गए, क्योंकि करंट डिवाइड होगा, तो इक्विवेलेंट capacitance क्या आ जाएगी बच्चे, 1 प्लस 4 5 माइक्रोफैरेड, ठीक है। This is the answer. Okay बच्चे, तो ये थी कुछ problems related to grouping of capacitors, ठीक है, which are very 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 important for your board exam specially, ठीक है। अच्छे से कीजिए बच्चे, आपने आप करके देखिए, जितनी मैक्सिमम प्रैक्टिस कर सकते हो कीजिए इन problems की, ठीक है। कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम हो तो आप कभी भी, ठीक है, कमेंट करके या फिर व्हाट्सएप करके मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है बच्चे। Thank you.